नमस्कार मैं अभिशिक शिवास्तव और आप देख रहे हैं लोगना आए डालते हैं आची खास खबर पर नज़र गौलियर यूनिक कैफे एंड रेस्टोरेंट पर फाइरिंग कर तोड़ फोड करने वाले चार बदमासों का यादव धरम काटे चोराई पर लाकर पुलिस न निकाला आरूपियों को जलूस निकाल कर घटना इस्तल पर लेकर पुलिस पहुंची कब देर रात बदमासों को वर्थडे पार्टी में गाली गलोच नहीं करने पर रेस्टोरेंट संचलक ने रोक टोकी थी जिस्चे नाराज बदमासों ने अपने साथियों के साथ मिलकर बारतात को अंजाम दिया हजीर अथाना पुलिस ने कारवाई कर अन्य आरूपियों की तलास शुरू कर दी है कि किस मामले के आरूपियों कर लाएं कि कल एक यूनिक कैफे नाम क्या रेस्टोरेंट है जो बिर्ला नगर फूल के नीचे है वहां पे कल शाम को तकरीबन साथ आठ बजे यह लोगों ने फाइरिंग की घटना की माउली विवाद के उपर से और उसमें रेस्टोरेंट में तोड़ फोड़ भी एक जहां पर आम लोग भी बहुत थे और सामान नागरिक भी वहां बोजन कर रहे थे इस घटना को बहुत गंबीरता से लेते हुए पुलिस सदीक्षक मावदे ने सीगर गरफतारी के आदेश दिये थे इनको रात भर और आज दिन में लगातार हमारी कि टीमोने उनको पता करके और न की इरफतारी की है अभी उनको इनके कपजे से चुकि इनके पास दो खट्टे थे जिससे हिन्होंने फाइरिंग की उसकी रिकावरी के लिए उनके बताई स्थान पे हम उनको लेके आए और साथ ही घटना का रिक्रियेशन भी कर रहे हैं कि किस तरीके से ये 7-8 हारोपी थे बागी का भी नाम अभी पता चलना है तो किस तरीके से लोग इखटे हुए क्या इन्होंने प्लानिंग की तो घटना की रिक्रियेशन और साथ में उसकी रिकवरी जो बैपंस इनने कुछ सोचल मीडिया पे भी इन्होंने वेबंस दिखा कर वाइरल किया है क्या है ये तहकीकात में ये भी मालूम हुआ है कि इनकी पुराने जब सोचल मीडिया एकाउंट्स खांगा ले गए तो उसमें इनके द्वारा वैद हत्यारों का प्रदर्शन करते हुए और इस तर संदेश दिखने के लिए आप हमारे यूटुटीवे चैनल को सब्सक्राइब करें करेगा उसके खिलाब सक्थ कारिवाई मौण करेंगे ऐसे ही वीडियोगे के लिए आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें साथी हमारे अन्य परल् attending वीडिया हैंडल जैसे की इंस्टेग्राम और फेस्बूक को भी आप फॉलो कर सकते हैं